राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Nitin DeoL में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूँ की बालियाँ निकलने के बाद Npk 19 19 19 का स्प्रे करें, Npk 0 52 34 का स्प्रे करें या फिर Npk 0 0 50 का स्प्रे करें। कौन सा Npk का स्प्रे इस समय पर हमें ज़्यादा फ़ायदा देगा? वीडियो बनाने का कारण मेरा यह है क्योंकि कम से कम 20 से लेकर 22 किसान भाइयों के लगातार फ़ोन आ गए हैं मेरे पास, WhatsApp पर मैसेज आ गए हैं, टेलीग्राम पर भी मैसेज आए हैं कि हमें गेहूं की बालियां पूरी निकल चुकी हैं, हम Npk 19 19 19 का स्प्रे करें या फिर इन दोनों का। तो पूरी जानकारी किसान भाइयों मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। आप इस वीडियो को पूरा देखें तभी आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। यदि आपके कुछ प्रश्न हैं, आपके कुछ कमेंट है तो आप मुझे Telegram Group पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके सभी सवालों के जवाब बहुत जल्द देने की कोशिश करूंगा। किसान भाइयों मैं आपको बता दूं कि Npk 19 19 19 जो है इसके अंदर नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों की मात्रा जो है 19 19 19 परसेंट दी हुई है। जबकि यदि जीरो बावन चौंतीस की बात करें तो इसके अंदर नाइट्रोजन की मात्रा नहीं है, सिर्फ फास्फोरस और पोटास की मात्रा दी गई है। वो जीरो जीरो पचास में सिर्फ पोटास दिया गया है। किसान भाइयों यदि हमारी गेहूं की जो ग्रोथ है वह नहीं हो रही है तो तब तो हमें जो है Npk 19 19 19 का स्प्रे करना चाहिए, क्योंकि किसान भाई इसके अंदर नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास होने के कारण हमारी जो गेहूं की फसल होती है यह अच्छी तरीके से बढ़वार कर पाती है और जो हमारी गेहूं की फसल हल्की हल्की पीली सी पड़ रही होती है, ग्रोथ कम होती, हो रही होती है या फिर टिलरिंग कम होती है, तो इन सभी में ये काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। लेकिन किसान भाइयों यदि जीरो बावन चौंतीस के बारे में बात करूं तो इसमें होती है फास्फोरस और पोटास, जो हमारे गेहूं के दानों के लिए, गेहूं के जड़ों के विकास के लिए, गेहूं के तने के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी होती है। लेकिन किसान भाइयों जिस समय पर हमारी गेहूं की फसल के अंदर बालियां निकलनी शुरू होती हैं उस समय पर हमारी जो गेहूं की बढ़वार होती है यह लगभग पूरी हो चुकी होती है। इस समय पर किसान भाइयों यदि आप Npk 19 19 19 का स्प्रे करते हैं तो आपकी जो गेहूं की फसल होती है इसकी बढ़वार और ज़्यादा बढ़ जाती है और फिर लास्ट में हमारी जो फसल होती है इसकी गिरने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो किसान भाई इस समय पर आप Npk 19 19 19 का स्प्रे बिल्कुल भी ना करें। यदि आप इस समय पर इसका स्प्रे करते हैं तो गेहूं की और ज़्यादा बढ़वार होगी और जो बालियों के अंदर हमारी दाने थे ये मजबूत बनने थे, मोटे बनने थे या इनका वजन बढ़ना था वह नहीं बढ़ पाएगा और पूरी ताकत गेहूं की बढ़वार में ही लग जाएगी। तो इस समय पर आप Npk 19 19 19 का स्प्रे बिल्कुल भी ना करें। किसानों में बात कर लेता हूं जीरो बावन चौंतीस की, तो इसके अंदर फास्फोरस और पोटास की जो मात्रा पूरी पूरी मात्रा में पाई जाती है। तो किसान भाई यदि आप इस समय पर Npk 0 52 34 का उपयोग करते हैं तो इस समय पर भी किसान भाइयों जो आपकी पौधों, इसकी गेहूं की पौध होती है, जो इसकी जड़ें होती है, जो इसका तना होता है, इसका भी विकास पूरी तरह से हो, हो चुका होता है। यदि आपकी गेहूं की फसल का विकास अच्छी तरीके से नहीं हुआ है, ग्रोथ कम हुई है, तब तो आप जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं। और यदि आपकी गेहूं की जो बढ़वार है वह बिल्कुल सही हुई है, गेहूं की फसल बिल्कुल भी पीली नहीं है, कोई दिक्कत आपकी फसल के अंदर नहीं है, तो किसान भाइयों आपको सिर्फ Npk 0 0 50 का ही स्प्रे करना चाहिए।
क्योंकि किसान भाई जीरो जीरो पचास का यदि आप स्प्रे करते हैं तो इससे आपकी गेहूं की जो बालियां होंगी यह काफ़ी मजबूत हो जाती हैं, काफ़ी दाने मजबूत होते हैं, दानों में चमक बढ़ जाती है और वजन भी इसके द्वारा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो किसान भाई यदि बालियां पूरी निकल चुकी होती हैं तब आपको सिर्फ Npk 0 0 50 का ही स्प्रे करना चाहिए। यदि मैं इसकी मात्रा की बात करूं तो किसान भाई एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इसका स्प्रे करना है और इसे लगभग 130 से लेकर 140 लीटर पानी के अंदर डाल के आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाई इसकी कीमत की बारे में बात करूं तो लगभग सौ रुपये से लेकर एक सौ बीस रुपये के आसपास ये आराम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। यदि इससे संबंधित कुछ आपके प्रश्न हो तो आप मुझसे प्रश्न पूछ सकते हैं, मैं तुरंत ही आपके सभी सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा। किसान भैया फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राम राम जी।